दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एलाहबाद उनिवसिटी में कॉंपेटिशन कितना है यानि कितने सीटे हैं और कितने फॉर्म आये हैं इसी से पता चलेगा कि एक सीट के लिए कितने कैंडिडेट्स ने फॉर्म अपलाई किया है यानि कॉंपेटिशन लेबल क्य में admissions के लिए form 7 October तक apply कर सकते हैं UGPG और Institute of Professional Courses के लिए तीनों में आप 7 October तक form apply कर सकते हैं अब दूसरा मुद्धा है entrance examinations उसके बाद competition level पर आएंगे दूसरा मुद्धा है कि 17 October से entrance examination शुरू हो रहा है 18 October से और ये चलेगा 27 तक तो 18 October से लेके 27 तक आपके entrance examination शुरू होगे अब किस course का कब होगा वो देख लिए एक छोटे से snapshot में अब देखिए 20 October का जो test होने वाला है उसमें PG-82 दो shift में online mode में test होगा उसी date में entrance examination UG-80, BA, LLB, MCOM और LLM का online and offline mode में होगा उसके बाद entrance test for these courses would also be conducted on next day same courses का next day भी होगा October 21st को उसके बाद IPS में मतलब की professional courses जो है उसमें October 2nd में 20 seconds में यानि October 22 में two shifts में exams होगे अग्ला दिन जो 23 October होगा उसमें institute of professional जो courses है उसके भी first shift में test होगे उसके बाद PG-80 जो कि उसमें MA और MSE है और उसके साथ LLB के exams होगे October 27 में दो shift में तो 18 से शुरू होगे और 27 तक आपका entrance examinations complete हो जाएगा और जब admit card आएगा तो उस पे लिखा होगा कि आपका examination center कहाँ पड़ा है तो admit card का आने के इंतजार किजिए एक सब्ता पहले ही आपका आएगा अगर 18 से exam start है तो आप समझे जए 11 या 12 के आसपास आपका admit card आएगा इलहाबाद university कहा तो आपको dates पता चल गए अप जानते हैं कि competition level क्या है तो विश्य विद्याले में एक seat के लिए 8 दवेदार है बता एक बटा आठ है वो कैसे पता चला है ये पता चला है देखिए जो अच्छे course है उसमें form ज्यादा आएंगे जो course का demand कम है उसमें कम आएंगे अच्छा बुरा कोई course नहीं होता सारे course सेम ही होते हैं पढ़ने वाले के उपर depend करता है कि कितना अच्छा से पढ़ाई किया क्योंकि जितने भी graduation level के जो degree होते है उसके बाद ही IS बनता है तो को के उपर student के उपर कितना मेहनत करता है टोटल अभी जो forms आये हैं university में वो लगबर आ गये हैं अभी तक आप देखेंगे एक लाख 28,000 मतलब डेल लाक के आसपास form आये हुए है registration हुए जिसमें fees 60,000 लोगों नहीं अभी भरा है तो आगी date बढ़ गई है 7 October तो form भरने के जो पर किरिया है और जादा हो जाएगी तो डेल लाक के आसपास registration मान सकते हैं और एक लाक मान सकते हैं कि उसमें आप fees भी जमा करेंगे तो यह रहा है इलाहबाद university के बारे में अगर वीडियो पसंद आई होगी तो like किजेगा चैनल पर नहीं तो subscribe किजेगा मिलते हैं अंगली